जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि साल 2022 में दशा माता व्रत कब है। दशा माता व्रत साल 2022 की दिनांक तिथि बताएंगे, पूजा का शुभ मुहूर्त बताएंगे, पूजा की विधि बताएंगे, व्रत के नियम बताएंगे, इस दिन आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। साथ ही साथ बहुत से लोगों का सवाल होता है कि दशा माता का डोरा कब खोला जाता है, उसकी भी जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। होली के 10 दिन बाद यानी चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि पर दशा माता का व्रत और पूजा किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिन लोगों की दशा यानी स्थिति खराब हो वे इस दिन व्रत और पूजा करें तो उनकी सारी परेशानियां कम हो सकती हैं। दशा माता माँ पार्वती का ही स्वरूप है। दशा माता का व्रत घर परिवार के बिगड़े ग्रहों की दशा और परिस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए किया जाता है। इस दिन महिलाएं पूजा और व्रत करके गले में एक खास डोरा पहनती है ताकि परिवार में सुख, समृद्धि, शांति, सौभाग्य और धन संपत्ति बनी रहे। महिलाएं इस दिन दशा माता और पीपल की पूजा कर सौभाग्य, ऐश्वर्य, सुख, शांति और अच्छी सेहत की कामना करती है। दशा माता व्रत की विधि क्या है, तो इस दिन व्रत करने वाली सुहागिन महिलाएं शुभ मुहूर्त में कच्चे सूत के 10 तार के 10 गांठ वाले डोरे से पीपल की पूजा करती है। विधि विधान से इस पूजा के पश्चात व्रती महिलाएं नल दमयंती की कथा सुनती है। कथा समाप्त होने पर महिलाएं पूजित डोरे को गले में बांधती है। इस धागे को व्रती महिलाएं पूरे साल धारण करती है। बात करें साल 2022 में दशा माता का व्रत कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। आपको बता दें कि साल 2022 में दशा माता का व्रत 27 मार्च 2022 दिन रविवार को रखा जाएगा। पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, तो दसवीं तिथि की शुरुआत 26 मार्च 2022 को रात्रि आठ बजकर एक मिनट पे हो जाएगी। वहीं दसवीं तिथि की समाप्ति 27 मार्च 2022 को संध्या समय में छः बजकर चार मिनट पे होगा। पूजा का शुभ मुहूर्त आपको बता दें कि पूजा का शुभ मुहूर्त शुभ चौघड़िया, लाभ चौघड़िया एवं अमृत चौघड़िया मुहूर्त क्या है वो सारा डिटेल्स हम स्क्रीन पे दे दे रहे हैं, आप उसे ध्यान से देख लेंगे। बात करें दशा माता व्रत के नियम का, तो डोरा रखने का क्या नियम है, तो कच्चा सूत या सफ़ेद धागा ले, उसे 10 तार कर लें, उसमें 10 गांठें लगा ले, हल्दी से रंग लें। इसे दशा माता का डोरा कहा जाता है। इसे साल भर तक पहना जाता है। महिलाएं नए डोरों की पूजा करके उसे गले में धारण करती है।
इसे पूरे साल नहीं उतारते और अगले साल फिर से पूजा वाले दिन पुराना उतार कर नए धागे की पूजा करके उसे धारण किया जाता है। और जो पिछले साल का डोरा होता है उसे पीपल के पेड़ के यहाँ गड्ढा गाड़ के रख देते हैं, पीपल वृक्ष से ही बांध देते हैं। यदि आप इस धागे को पूरे साल नहीं पहन सकती तो इसे एक दिन पहनकर उतार कर डिब्बी में बंद करके पूजा घर या फिर तिजोरी में रख लें। दशा माता के व्रत में भोजन में इस दिन नमक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इस दिन विशेष तौर पर गेहूं का उपयोग किया जाता है। महिलाएं याद रखें कि घर का पैसा फिजूल खर्च ना करें। दशा माता व्रत वाले दिन पूजन की जितनी भी सामग्री है वो दशा माता व्रत के एक दिन पहले ही घर में ला ले तो बेहतर होगा। दशा माता के दिन किसी को पैसा उधार ना दे, साथ ही घर की कोई वस्तु भी किसी को ना दे। न ही इस दिन किसी से कोई वस्तु या पैसा मांगना चाहिए। इस दिन घर की सफाई करके टूटी फूटी चीज़ें कचरा फेंक देना चाहिए। इस दिन ना ही मांस मदिरा का सेवन करें, ना ही प्याज लहसुन का सेवन करें। घर में किसी तरह का लड़ाई झगड़ा क्लेश ना करें। आपको बता दें कि पूजा करने के उपरांत दशा माता व्रत की दस कथाएं अवश्य सुनें और कथा सुनते समय गेहूं के दस दाने अपने हाथ में जरूर रखें। कथा पूर्ण होने के बाद इन गेहूं के दाने को दशा माता के सामने छोड़ दें। इसके बाद दशा माता की आरती भी अवश्य करें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.